टीवी से आक्टिंग करियर की शुरुआत करने वाले सुशान सिंग राजपूर तो हमारे बीच नहीं रहें लेकिन अपने पीछे बहुत से जिगरी दोस्त बहुत सी यादें छोड़ गए हैं ऐसी यादें जिन्हें याद कर कई बार उनके दोस्तों की उनके फैंस की आँखे भराती है सुशान्त का ओरा ही कुछ ऐसा था अब मामले की तहकीकात जारी है सुशान्त के पिता बेटे को नया दिलाने के लिए जी दोड महनत कर रहे हैं इस बीच गुरमीत चौधरी ने सुशान्त को याद किया है दो जिगरी दोस्त में से एक चला गया है गुरमीत सिंग चौधरी ने भी अपने आटिंग करियर की शिरुवात टीवी से ही की जैसे कि सुशान्त ने की थी लेकिन आज गुर्मीत जिस मुकाम पर खड़े हैं उसके लिए पूरा श्रिय सिर्फ और सिर्फ सुशांत को देते हैं गुर्मीत साफ लख्जों में कहते हैं कि वो आज जो भी है वो सिर्फ और सिर्फ सुशांत की वजह से ही है एक इंट्वियो की दुरान गुर्मीत ने कहा कि मेरे घर के हर कोने में सुशान्त की यादे बसी हैं अगर सुशान्त टीवी से फिल्मों में नहीं जाते तो आज शायद मुझे भी फिल्मों में काम नहीं मिल पाता गुर्मीत कहते हैं कि सुशान्त ने हम लोगों के लिए एक राह बनाई अगर वो फिल्मों में नहीं जाते और सफल नहीं होते तो शायद बॉलिवूड के मेकर्स कहते कि तुम्हें टीवी के दर्शकों ने खूब देखा है भला बड़े परदे पर पैसा लगा कर कौन देखेगा लेकिन सुशान्त ने टीवी सितारों को लेकर बॉलिवूड का नजरिया बदला सुशान्त ने वो दीवार तोड़ी और इसी के बाद मैं भट क्यांप की फिल्म से बॉलिवूड में डेब्यू कर पाया अपने बॉलिवूड करियर के लिए सुशान्त को फुल क्रेडिट देने वाले गुर्मीट सिंग चौधरी ने ये भी बताया कि वो और सुशान्त बिहार के एक ही गाउं से तालुक रखते हैं ये भी एक वज़ा रही जो दोनों के बीच में इतना गहरा नाता रहा गुर्मीट ने सुशान्त सिंग मामले में लोगों से सिर्फ इतनी अपील की है कि सुशान्त के बारे में कुछ भी बोलने से पहले लोग एक बार जरूर सोचे हम सभी को सुशान्त की फामिली की भावनाओं का ख्याल रखना चाहिए कुछ भी बोलने से पहले सोचना चाहिए कि उनके परिवार पर क्या बीत रही होगी तो कुछ इस तरह से एक इंट्रिव्यू के दोरान गुर्मीट सिंग चौधरी ने अपने और सुशान के बीच के गहरे रिष्टे को दुनिया के सामने रखा कर दो कर दो कर दो कर दो